Hey guys, this is Shibsankar है। दोस्तों आज एक बहुत इंटरेस्टिंग और शानदार टॉपिक के साथ आप लोगों के पास हाजिर हूँ, how to become a marine engineer. आप कैसे Marine Engineer बन सकते हैं स्टेप बाय स्टेप पूरा गाइडलाइन इस वीडियो के माध्यम से आज आप लोगों को मैंने जानकारी दूंगा। देखिए दोस्तों, बहुत इंटरेस्टिंग, शानदार और नॉलेजेबल वीडियो है। वीडियो का लास्ट तक जरूर देखें, मेरा पर्सनल रिक्वेस्ट है, बीच में छोड़ के मत जाइए क्योंकि हाफ नॉलेज बहुत ज़्यादा डेंजरस है। पूरा नॉलेज ले लीजिए, पूरा गाइडलाइन, पूरा जानकारी जान लीजिए, उसके बाद आप स्टेप उठाइए। तो दोस्तों चलिए आज का शानदार और इंटरेस्टिंग वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। दोस्तों Marine Engineer बनने के लिए एट फर्स्ट जो पॉइंट के ऊपर बात करूंगा वो है एलिजिबिलिटी। देखिए Marine Engineer बनने के लिए कौन-कौन एलिजिबल है पहले वो पता होना चाहिए। अगर आप diploma in mechanical engineering complete करके रखा है, diploma in electrical engineering complete करके रखा है, diploma in naval architecture complete करके रखा है, diploma in marine engineering complete करके रखा है, diploma in electric and electronics engineering complete करके रखा है, तो आप एलिजिबल है। समझ पा रहे हैं आप? अगर आप BTech in mechanical engineering complete करके रखा है, अगर आप twelfth class PCM physics chemistry math with 60% and English with 50% अगर आप कंप्लीट करके रखा है तो भी आप एलिजिबल है। दोस्तों आपको Marine Engineering में admission होने के लिए I M U C E T exam crack करना पड़ेगा। जैसा कि हमारा ग्रेजुएशन में इंजीनियरिंग में admission होने के लिए वहाँ पे ज्वाइन एंट्रेंस क्रैक करना पड़ता है, तो ऐसे ही I M U C E T crack करने के बाद आपको Marine Engineering में admission होगा। समझ में आ रहा है? अगर आप डिप्लोमा करने के बाद Marine Engineering में जाते हैं तो वहां पे course duration रहेगा 3 साल का। अगर आप BTech mechanical engineering करने के बाद Marine Engineering में जाते हैं तो वहां पे कोर्स रहेगा 1 साल का। अगर आप ट्वेल्थ क्लास के बाद Marine Engineering में admission होते हैं तो वहां पे आपका course duration रहेगा 4 साल का। समझ में आ रहा है? मैंने यहाँ पे आपको course duration और एलिजिबिलिटी, कौन-कौन एलिजिबल है Marine Engineering करने के लिए, वो आपको बताया। उसके बाद दोस्तों जो पॉइंट के ऊपर बात करूंगा वो है age limit. देखिए आपका एज 17 से लेकर 25 साल का अंदर अंदर है तो आप Marine Engineering में admission हो सकते हैं। देखिए दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स का ड्रीम है Marine Engineering, बट आज का दिन में देखा जाए अगर सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या तो जो हमारा नॉर्मल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट्स है उसका साथ कंपेयर किया जाए तो Marine Engineering में कंपटीशन बहुत कम है, बहुत मतलब बहुत कम है। वहां पे बहुत अच्छा खासा सैलरी के साथ जॉब आपको मिलता है, कंपटीशन भी कम है। बट कंपटीशन कम होने का पीछे एक वजह है, बहुत बड़ा रीजन है, जो है course fees. इंडिया का जो टॉप इंस्टीट्यूट रहता है, अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूट का बात करें तो वहां पे 10 लाख से लेकर 25, 30, 35 लाख तक जाते हैं course fees. बात समझ में आ रहा है? बहुत ज्यादा हाई course fees है। तो यहाँ पे ही बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो ड्रीम है वहीं खत्म हो जाता है, सिंपल खत्म हो जाता है वहीं, क्योंकि ज्यादातर स्टूडेंट्स का जो घर वालों ने है, फैमिली से अफोर्ड नहीं कर पाते। 25 लाख अफोर्ड करना इतना आसान नहीं होता है, ज्यादातर स्टूडेंट्स का घर वालों ने अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। अगर मेरा जैसा मतलब फैमिलीज है, मिडिल क्लास फैमिलीज है, तो वो अफोर्ड कर ही नहीं पाएगा।
समझ पा रहा है? तो course fees बहुत ज़्यादा हाई है, बट सैलरी बहुत अच्छा खासा है। ये मैं आपको बता सकता हूं, Marine Engineering का जो सैलरी है बहुत अच्छा खासा सैलरी पैकेज के साथ जॉब मिलता है। दोस्तों मैंने Merchant Navy का बात कर रहा हूं यहाँ पे, इंडियन नेवी का बात नहीं कर रहा हूं। Merchant Navy पे देखा जाए Marine Engineering complete करने के बाद आपको जो पोजीशन मिलेगा वो है फिफ्थ Engineer या तो फिर TME, trainee marine engineer. वहां पे सैलरी आपको बीस हजार से लेकर पच्चीस तीस हजार तक मिलता है। उसके बाद फोर्थ Engineer या तो फिर थर्ड Engineer, सेकेंड Engineer, उसके बाद चीफ Engineer, ये सारे पोजीशन में जब आपको टाइम के साथ साथ मतलब पोजीशन चेंज होगा तब सैलरी बहुत अच्छा खासा होता है। ऐसे ही नॉर्मल जो Marine Engineers रहता है, जो फोर्थ Engineer होता है, उनका ही सैलरी डेढ़ डेढ़ लाख दो दो लाख तक हो जाता है। समझ पा रहा है? उससे भी ज़्यादा होता है बहुत सारे केसेस में। तो चीफ Engineer जो रहता है उन्होंने तो महीने में पच्चीस पच्चीस लाख तीस तीस लाख तक लेते हैं। तो सैलरी का बात नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि बहुत अच्छा खासा सैलरी मिलता है। course fees जैसा ज़्यादा है, सैलरी भी बहुत अच्छा खासा है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स का ड्रीम है Marine Engineering करने का, तो उसी वक्त एक रास्ता है जो है स्कॉलरशिप। देखिए बहुत कम स्टूडेंट्स को हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिलता है, लेकिन रेपुटेटेड कॉलेज हो जाए तो एजुकेशन लोन मिल जाएगा, और रेपुटेटेड कॉलेज हो जाए तो आपको कुछ कॉलेज से स्कॉलरशिप मिल जाएगा। बहुत सारे कंपनीज भी रहता है टाटा जैसा, वहीं से भी स्कॉलरशिप मिल सकते हैं। तो स्कॉलरशिप ट्वेंटी थर्टी परसेंट अरेंज हो सकता है, उसके बाद जितना अमाउंट रहेगा वो आपको घर वालों को पे करना पड़ेगा। समझ रहा है? हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप बहुत कम स्टूडेंट्स को मिलता है। दोस्तों अगर टॉप इंस्टीट्यूट का बात करें, Marine Engineering का जो टॉप इंस्टीट्यूट है, तो प्राइवेट इंस्टीट्यूट को मैंने यहाँ पे प्रमोट नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि उन्होंने मेरे को पैसा नहीं दिया है भाई, प्रमोट नहीं करने वाला हूँ, सिंपल बात है। आईआईटी लेवल का बहुत सारे कॉलेजेस है। आईआईटी में अगर बात करूँ तो आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी मद्रास, आईआईटी खड़गपुर, ये सारे जो कॉलेजेस है ये आपको Marine Engineering का अपॉर्चुनिटी देता है। और बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूट है, आप जाके गूगल सर्च आउट कर सकते हैं, आपको सारे डेटा वहीं से मिल जाएगा। तो दोस्तों बातों बातों पे मैंने बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर कर लिया। एलिजिबिलिटी, age limit, कितना सैलरी आपको मिल सकता है, course fees कितना हो सकता है, समझ पा रहे हैं आप, आपको कितना स्कॉलरशिप मिलने का प्रोबेबिलिटी है। देखिए अगर आपको अच्छा खासा रेपुटेटेड कॉलेज मिल जाए तो आप एजुकेशन लोन हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा आपको, समझ रहे हैं, बट नॉर्मल कॉलेज हो जाए तो नहीं मिलेगा। अगर आप Marine Engineering करना चाहते हैं तो diploma mechanical engineer के लिए तीन साल का कोर्स होता है, I M U C E T exam crack करना पड़ेगा। जो बीटेक Engineer से अगर आप मैकेनिकल में बीटेक करके रखा है तो उसके बाद आपको एक साल का Marine Engineering course duration रहता है। तो आप लोगों ने इंटरेस्टेड है, बहुत ज़्यादा पैशनेट हो, तो आप लोगों ने स्कॉलरशिप लेके, एजुकेशन लोन लेके जा सकते हो Marine Engineering के तरफ। अगर आपके घर वालों ने एफोर्ड कर पा रहा है तो वो बहुत बढ़िया बात है, तो व्हाइट कॉलर जॉब तो मैं नहीं बताऊं, बट बहुत अच्छा खासा सैलरी के साथ एक मेहनत वाला काम आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन और नॉलेज मिला है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो पे एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नया हो जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन दबा देना। मैंने इस चैनल पे engineering related, job related, career booster related and online earning related video लाता रहता हूँ। फिर मिलूंगा नया एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।